विकास खंड धोरारा में हैंड उपंप मरमत होने के बाद नहीं सुदरी हालत नमस्कार में हूँ आपके साथ वैशाली आप देख रहे हैं के बीपियन नियूस विकास खंड धोरारा में सरकार स्वक्ष्टा भारत मिशन योजना के अंतरगत लाखो रुपे खर्च होते हैं ग्राम पंच्वायतों में लाखो रुपे का हर भुग महीने भुगतान होता है फिर भी हैंड उपंप खराब पड़े हैं पर लाखो रुपे निकाले गए हैं फिर भी हैंड उपंप खराब पानी देते हैं जिसे जनता में काफी आक्रोज वहां के ग्रामीडों ने बताया कि उस दिन पहले हैंड पंप मरमत किया गया था मरमत करते समय चो पाई फूटी निकलती थी उसको टीप से बांध कर चाल अगया था हैंड पंप मरमत और इबोर के नाम पर केवल धनुकाही सचिव और प्रधान ने कि आगर वहां की जाज के जाए तो प्रधान और सचिव के काफी कमिया सामने आएंगे आगे देखना है कि खंडविकास अधिकारी जाज करके क्या कारिवाही करते हैं समवात दात नहीं पड़ी है या पुरानी नहीं पुरानी पड़ी है कैसी पड़ा है सब फूटी है टीप से बांधी है फूटी है और टीप से बांधी है पानी कैसा देद पानी बढ़िहा उपे नहीं है गंदा तो नहीं आता गंदा आओ थे हलका बदबू बदबू तो हलका पूलका आपके बिलाक कौन सी और नल जो है कब बना था अच्छा पानी इसका कैसा है पानी पीने में नहीं अच्छा है अच्छा रिबोर करने वाला है क्या रिबोर करने वाला है